नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल सरकारी नौकरी एग्ज़ाम वाला में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम pedagogy सीरीज के तहत ये पार्ट तीन पेश कर रहे हैं, जिसमें दस महत्वपूर्ण प्रश्नों को चुना गया है जो शिक्षा, मनोविज्ञान या pedagogy पर आधारित हैं। ये सभी अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, इसलिए सभी को ध्यान से ज़रूर देखें और हो सके तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें और चैनल को Subscribe ज़रूर करें अगर पहली बार हमारी वीडियोज़ को देख रहे हैं। साथ ही घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें और ऑल नोटिफिकेशन वाले बेल पर ज़रूर सेट करें, जिससे सभी हमारी लेटेस्ट वीडियोज़ का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और सबसे पहले आप हमारी ज्ञानवर्धक वीडियोज़ का लुत्फ़ उठा सकेंगे। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है, संरचनात्मक या सॉरी संघनन सिद्धांत निम्न में से किससे संबंधित है? संघनन सिद्धांत निम्न में से किससे संबंधित है? ऑप्शन एक अभिप्रेरण, ऑप्शन दो अधिगम, ऑप्शन तीन स्मृति, ऑप्शन चार सृजनात्मकता। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन स्मृति से संबंधित है संघनन सिद्धांत, यानी संघनन सिद्धांत का संबंध सीधे सीधे स्मृति से होता है। ये ध्यान रखें आप, संघनन सिद्धांत स्मृति से संबंधित होता है। यह अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न है। संघनन सिद्धांत स्मृति से यानी याददाश्त से संबंधित होता है। प्रश्न है अगला, क्षेत्र सिद्धांत निम्न में से किस वर्ग का सिद्धांत है? क्षेत्र सिद्धांत या एरिया थ्योरी किस वर्ग का सिद्धांत है? ऑप्शन एक संरचनाविदों का, ऑप्शन एक संरचनाविदों का, ऑप्शन दो व्यवहारविदों का, ऑप्शन तीन मनोविश्लेषकों का, ऑप्शन चार गेस्टाल्टवादियों का। तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, क्षेत्र सिद्धांत जो है वो गेस्टाल्टवादियों से संबंधित है। ध्यान रखें, क्षेत्र सिद्धांत का संबंध गेस्टाल्टवादियों से है। अधिगम संबंधी क्षेत्र सिद्धांत, अधिगम से संबंधित क्षेत्र सिद्धांत लेविन के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। अधिगम संबंधी क्षेत्र सिद्धांत लेविन द्वारा प्रतिपादित किया गया था। लेविन एक गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिक थे।
लेविन एक गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिक थे। इस प्रश्न में आपको कई सारे प्रश्नों के जवाब आपको यहाँ मिल जाएँगे। लेविन एक, लेविन का क्षेत्र सिद्धांत सामान्य शब्दावली में यह कहता है, मानव व्यवहार व्यक्ति और वातावरण दोनों का प्रतिफल है, जिसे सांकेतिक रूप में बी बराबर एफ इंटू पी ई द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है। तो इस तरह से इस प्रश्न में आपको पाँच या छह प्रश्नों के जवाब मिल जाएँगे। प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। pedagogy पार्ट तीन का पहला प्रश्न, तीसरा प्रश्न है, बैटरी का प्रयोग निम्न में से किसके मापन हेतु किया जाता है? बैटरी का प्रयोग किसके मापने के लिए किया जाता है? ऑप्शन एक रुचि के लिए, व्यक्तित्व के लिए, ऑप्शन तीन बुद्धि के लिए, ऑप्शन चार अभिक्षमता के लिए। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, बैटरी का प्रयोग मनोविज्ञान में बुद्धि को मापने के लिए किया जाता है। बुद्धि भाटिया बैटरी बुद्धि मापन के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी बुद्धि भाटिया बुद्धि भाटिया बैटरी बुद्धि मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। भाटिया द्वारा भारत में बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया गया था। ध्यान देने वाली बात है यहाँ पर, भारत में बुद्धि परीक्षण का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? भाटिया के द्वारा। यह एक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण होता है। भाटिया के द्वारा जो परीक्षण तैयार किया गया, निर्माण किया गया, वो कैसा परीक्षण होता है? एक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण होता है।
प्रश्न नंबर चार, अभिक्रमायोजित अधिगम का प्रत्यय या सिद्धांत किसने दिया था? अभिक्रमायोजित अधिगम का प्रत्यय किसने दिया था? ऑप्शन एक थॉर्नडाइक, ऑप्शन दो हॉल, ऑप्शन तीन स्किनर, ऑप्शन चार वाटसन। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन स्किनर के द्वारा अभिक्रमायोजित अधिगम का प्रत्यय दिया गया था। अभिक्रमायोजित अधिगम या सिद्धांत का प्रत्यय स्किनर ने प्रतिपादित किया था। स्किनर जिस प्रकार स्किनर जिस प्रकार pavllav का नाम स्किनर जिस प्रकार pavllav का नाम क्लासिकल अनुबंध से जुड़ा, यानी pavllav का नाम कला क्लासिकल अनुबंध से जुड़ा है, उसी प्रकार से स्किनर का नाम संवेगात्मक अनुबंध से जुड़ा हुआ है। संवेगात्मक अनुबंध को क्रिया प्रसूत अनुबंध भी कहा जाता है।
ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि क्रिया प्रसूत अनुबंध किसका उपनाम है या किससे संबंधित है, तो उसका उत्तर होगा संवेगात्मक अनुबंध। स्किनर का नाम किससे संबंध है? संवेगात्मक अनुबंध से। और pavllav का नाम किससे संबंधित है? क्लासिकल अनुबंध से।
अगला प्रश्न है,
व्यवहारिक क्षमताओं में वह सापेक्ष स्थायी परिवर्तन जो कि प्रचलित अभ्यास का परिणाम होता है उसे क्या कहते हैं? व्यवहारिक क्षमताओं में वह सापेक्ष स्थायी परिवर्तन जो कि प्रचलित अभ्यास का परिणाम या रिजल्ट होता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन एक अभिप्रेरणा, ऑप्शन दो अधिगम, ऑप्शन तीन अभिवृत्ति, ऑप्शन चार अभिक्षमता। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो अधिगम यानी लर्निंग। व्यवहारिक क्षमताओं में वह सापेक्ष स्थायी परिवर्तन जो प्रचलित अभ्यास का परिणाम होता है उसको अधिगम या लर्निंग कहते हैं। सीखना या अधिगम एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा अनुभूति या अभ्यास के फलस्वरूप व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन होता है। सीखना या अधिगम कैसी प्रक्रिया है? एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा अनुभूति या अभ्यास के फलस्वरूप व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन होते हैं।
अगला प्रश्न है,
संज्ञान किस बुद्धि के सिद्धांत का हिस्सा है? संज्ञान किस बुद्धि के सिद्धांत का हिस्सा है? ऑप्शन एक समूह कारक सिद्धांत, ऑप्शन दो प्रतिदर्श सिद्धांत, ऑप्शन तीन गिलफोर्ड का सिद्धांत, ऑप्शन चार फ्लूइड तथा क्रिस्टलाइज्ड का सिद्धांत। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, संज्ञान जो है वो गिलफोर्ड का सिद्धांत का हिस्सा है। संज्ञान बुद्धि के गिलफोर्ड सिद्धांत का हिस्सा है। गिलफोर्ड का सिद्धांत गिलफोर्ड ने 1907 में दिया था। उसका विचार, गिलफोर्ड का विचार बुद्धि के सभी तत्वों को तीन विमाओं में या दिशाओं में सुसंगठित किया जा सकता है। तीन विमाएं हैं। पहली विमाएं हैं संक्रिया, दूसरी है विषय वस्तु और तीसरी है उत्पादन। गिलफोर्ड की जो सिद्धांत है उसको तीन विमाओं से मिलकर बनाया गया है, संक्रिया, विषय वस्तु और उत्पादन। और गिलफोर्ड ने गिलफोर्ड का सिद्धांत 1907 ईस्वी में दिया था।
अगला प्रश्न है,
आठ वर्ष के सुधीर की मानसिक आयु दस वर्ष है। आठ वर्ष के, ध्यान से सुनिए, आठ वर्ष के सुधीर की मानसिक आयु दस वर्ष है, उसकी बुद्धि लब्धि कितनी होगी? ऑप्शन एक हंड्रेड, ऑप्शन दो एट्टी, ऑप्शन तीन एक सौ दस, ऑप्शन चार एक सौ पच्चीस, सौ अस्सी, एक सौ दस, एक सौ पच्चीस। सही उत्तर है एक सौ पच्चीस उसकी बुद्धि लब्धि होगी। बुद्धि लब्धि का फॉर्मूला होता है I Q equal to mental age upon chronological age multiply hundred. इस वाले फॉर्मूले में हम इनको भरकर आंसर निकाल सकते हैं। आठ वर्ष है सुधीर की मानसिक आयु यानी आठ बटे दस वर्ष है उसकी, आठ वर्ष है मानसिक आयु है उसकी दस वर्ष सुधीर की, और आठ वर्ष है क्रोनोलॉजिकल एज मल्टीप्लाई हंड्रेड बराबर वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। इसका ये आंसर आ जाएगा। मानसिक आयु जो होती है, मानसिक आयु है दस, इसलिए दस को हम कुछ इस तरह से डिवाइड कर देंगे, दस बटे आठ गुणा सौ। इस वाले फॉर्मूले से आप उसकी बुद्धि लब्धि निकाल सकते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो आपको वास्तव में ज्ञानवर्धक लग रही है तो लाइक ज़रूर कर दें अभी, साथ ही अपने दोस्तों में और शेयर कर दें। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं तो सबसे पहले लाल बटन को दबाकर Subscribe ज़रूर कर लें और घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें, ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर दें घंटी के आइकन को, और जिससे आपको हमारी आगामी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ये pedagogy सीरीज़ का पार्ट तीन है, जिसमें हमने दस महत्वपूर्ण प्रश्नों को चुना है। पार्ट वन एंड टू का लिंक आपको राइट हैंड साइड पर टॉप कॉर्नर पर जो आई लिंक है उसमें अवेलेबल होगा, साथ ही डिस्क्रिप्शन में भी हम उसको दे देंगे, उस पर क्लिक करके आप उन पार्ट्सों को देख सकते हैं। लेते हैं अगला प्रश्न। संवेग का कौन सा सिद्धांत इस विचार को मानता है कि संवेगात्मक अनुभव संवेगात्मक व्यवहार पर आधारित है? संवेग का कौन सा सिद्धांत इस विचार को मानता है कि संवेगात्मक अनुभव संवेगात्मक व्यवहार पर आधारित है? ऑप्शन है एक हाइपोटोलसिक सिद्धांत, ऑप्शन दो जेम्स लैंग सिद्धांत, ऑप्शन तीन सक्रियता सिद्धांत, ऑप्शन चार अभिप्रेरण सिद्धांत। तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो जेम्स लैंग सिद्धांत। संवेग का जेम्स लैंग सिद्धांत इस विचार को मानता है कि संवेगात्मक अनुभव संवेगात्मक व्यवहार पर आधारित होता है।
जेम्स लैंग सिद्धांत के अनुसार पहले संवेगात्मक व्यवहार होता है। जेम्स लैंग सिद्धांत के अनुसार पहले संवेगात्मक व्यवहार होता है, यह ध्यान रखने वाली बात है। पहले संवेगात्मक व्यवहार होता है और उसके बाद संवेगात्मक अनुभूति होती है। दूसरे नंबर पर आती है संवेगात्मक अनुभूति और पहले नंबर पर संवेगात्मक व्यवहार। उदाहरण के लिए यदि एक व्यक्ति बाघ या भालू को देखकर नहीं भागता तो उसमें डर की अनुभूति नहीं होती है। अतः संवेगात्मक अनुभूति, संवेगात्मक व्यवहार जेम्स लैंग सिद्धांत पर आधारित होती है। अगला प्रश्न है, किसी इच्छा या आवश्यकता में रुकावट पड़ने पर उससे उत्पन्न होने वाला संवेगिक तनाव कहलाता है। इच्छा या अवस्था में किसी भी इच्छा या अवस्था में रुकावट पड़ने पर उससे जो सांवेगिक तनाव उत्पन्न होता है उसको क्या कहते हैं? ऑप्शन एक कुंठा, ऑप्शन दो द्वंद्व, ऑप्शन तीन चिंता, ऑप्शन चार तनाव। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक कुंठा। जब हमारी किसी इच्छा की या आवश्यकता की पूर्ति नहीं होती है तो उससे जो सांवेगिक तनाव हमारे अंदर उत्पन्न होते हैं उन्हें कुंठा के रूप में जाना जाता है। कुंठा जो है मैकडॉगल ने चौदह संवेग बताए हैं। मैकडॉगल द्वारा चौदह संवेग बताए गए हैं। किसी इच्छा की पूर्ति न होना कुंठा संवेग की उत्पत्ति होती है। किसी जब हमारी कोई इच्छा की पूर्ति नहीं होती तो हमारे अंदर जो संवेग उत्पन्न होता है वह कुंठा संवेग होता है। यह pedagogy series multiple choice questions का प्रश्न नंबर दस है। कोलबर्ग का सिद्धांत निम्न में से किस विकास से संबंधित है? कोलबर्ग का सिद्धांत निम्न में से किस विकास से संबंधित होता है? ऑप्शन एक सामाजिक विकास, ऑप्शन दो भाषा विकास, ऑप्शन तीन नैतिक विकास, ऑप्शन चार शारीरिक विकास। सही उत्तर है कोलबर्ग का जो सिद्धांत है वो मुख्य रूप से नैतिक विकास से संबंधित है। कोलबर्ग का सिद्धांत नैतिक विकास के विकास से संबंधित होता है। नैतिक विकास कोलबर्ग ने सामाजिक परिप्रेक्ष्य या समाज के दृष्टिकोण से अपने संबंधों के बारे में वैयक्तिक दृष्टिकोण पर बल दिया। कोलबर्ग ने किस प्रकार के दृष्टिकोण पर बल दिया? वैयक्तिक दृष्टिकोण पर। कोलबर्ग का तर्क है कि नैतिक विकास संज्ञानात्मक विकास के समानांतर चलता है। नैतिक विकास किसके समानांतर चलता है?
संज्ञानात्मक विकास के समानांतर चलता है कोलबर्ग के अनुसार, परंतु उसके लिए आवश्यक शर्त नहीं है, लेकिन ये नैतिक विकास के लिए आवश्यक शर्त नहीं है। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि वास्तव में वीडियो ज्ञानवर्धक है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें, जैसे व्हाट्सएप, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम इत्यादि पर। साथ ही अगर पहली बार हमारी वीडियोज़ को देख रहे हैं तो चैनल के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियोज़ का आपको नोटिफिकेशन मिल सकेगा और सबसे पहले हमारी ज्ञानवर्धक वीडियोज़ का आप मज़ा ले सकेंगे। बने रहिए दोस्तों हमारे अगली वीडियो आने तक हमारे संपर्क में। धन्यवाद।